बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Chapter number sixteen Guyton and Hall physiology. तो Circulation Physiology मॉड्यूल हम स्टडी कर रहे हैं और उसमें आज हम पढ़ने वाले हैं micro circulation and lymphatic system, capillary fluid exchange, interstitial fluid and lymph flow. दरअसल ये माइक्रो Circulation के ऊपर बेस्ड पूरे का पूरा चैप्टर है हमारा जी। तो अभी हम देखते हैं कि हमने किस तरह इसको टैकल करना है। तो सबसे पहले उन्होंने जो बात ऊपर लिखी हुई है ना, पहली लाइन में ही वो लिखा हुआ है कि पावरफुल जो फंक्शन होता है माइक्रो Circulation का, वो इसमें क्या करना होता है, transport of the nutrient to the tissues and removal of the cell excreta. तो हमें यही पता है कि capillaries यही काम करती हैं कि वो हमारे जो tissues होते हैं उनके पास न्यूट्रिएंट को लेके जाती हैं और फिर वहाँ से ही एक्सचेंज वगैरह हो रहा होता है ब्लड के साथ उनका, ठीक है। और बाकी उन्होंने ये बताया हुआ है कि जो वाल होती है कैपिलरी की वो हाईली, ये उसकी खसूसियात उन्होंने बताई हुई है कि वो सिंगल लेयर होती है, हाईली परमिएबल एंडोथीलियल सेल होते हैं जो कि वाटर और सेल न्यूट्रिएंट, सेल के एक्सक्रीटा, वो सारे के सारे इस वजह से इंटरचेंज हो सकते हैं क्विकली उनके दरमियान में, टिश्यू के दरमियान में और सर्कुलेटिंग फ्लूइड के दरमियान में। इसी वजह से वो Circulation हो सकती है उनकी ईजिली, क्योंकि जो वाल ऑफ capillaries होती है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक परमिएबल होती हैं। और जो कैपिलरी का नंबर क्या है वो हमारी बॉडी के अंदर सरप्राइजिंगली दस बिलियन capillaries हैं। कितनी हैं? दस billion capillaries with a total surface area five hundred to seven hundred square metre, जो कि वन एट हो जाता है फुटबॉल की फील्ड का। ये बहुत बड़ा नंबर है। तो वो कह रहे हैं कि ये रेयर है हमारी बॉडी के अंदर कि कोई भी फंक्शनल सेल जो हमारी बॉडी का है वो ज़्यादा हो twenty to thirty micrometer away from the capillary. इस डिस्टेंस के अंदर हमारे सेल जो है हमारी बॉडी के अंदर वो मिल जाते हैं, क्योंकि इतने डिस्टेंस के अंदर सेल, क्योंकि कैपिलरी का नेटवर्क इतना प्रोफ्यूज़ है कि कोई भी जो लिविंग सेल है ना हमारी बॉडी का वो इससे दूर नहीं है, इस वाले जो डिस्टेंस है ना इससे दूर नहीं है, इसलिए सबके पास अच्छी खासी सप्लाई है। नेक्स्ट हेडिंग क्या है, structure of the micro circulation and capillary system, ठीक है। तो हमें पता है कि जो न्यूट्रिएंट आर्टरी होती है एक वो ब्रांचेज देती है, जैसे कोई न्यूट्रिएंट आर्टरी है वो ब्रांचेज देगी छः से आठ टाइम, फिर आर्टरियोज में वो चली जाती है। तो यानी कि एक आर्टरी थी, अच्छी खासी एक आर्टरी जा रही थी, उसे पता नहीं क्या हुआ, उसने ब्रांचेज दे दी, बस उसने ब्रांचेज दे दी और छः से आठ टाइम उसने डिवाइड किया, तो अब वो आर्टरीज़ बन गई है, अब वो सॉरी आर्टरियोज में चली गई है, जिनका डायमीटर तकरीबन फिफ्टीन माइक्रोमीटर तक हो सकता है। अब आर्टरियोज का आगे क्या काम है कि आर्टरियोल ने आगे ब्रांचेस अपनी बनानी है, टू टू फाइव बनाएंगे आगे, फिर आपके पास मस्कुलर डायमीटर कैन चेंज कर सकता है, फिर आपके पास मेटा आर्टरियोल होते हैं, इनकी आर्टरी थी, फिर आर्टरी से आर्टरियोल बन गए और फिर मेटा आर्टरियोल बन गए, जिनको टर्मिनल आर्टरियोल भी कहते हैं। अब इनके पास कोई मस्कुलर कोट नहीं होगा, लेकिन एक लेयर रह जाएगी मसल की, और फिर आपके पास ये कैपिलरी बन जाएंगे। अच्छा, कैपिलरी से पहले आपके पास प्री कैपिलरी स्फिंक्टर्स भी आ जाते हैं और ये कंट्रोलिंग काम कर रहे होते हैं आपके पास, ठीक है जी। क्या प्री कैपिलरी स्फिंक्टर होते हैं, उसके बाद आपको कैपिलरी की कहानी तो पता ही है कि वेन्यूल होते हैं और लार्जर होते हैं, फिर आपके पास वीकर मस्कुलर कोट होता है उनके पास, क्योंकि उनके पास प्रेशर जो है वो कम ही हो रहा होता है। जो मेटा आर्टियोल और प्री कैपिलरी स्फिंक्टर होते हैं वो क्लोज कर रहे होते हैं, वो क्लोज कॉन्टैक्ट में होते हैं टिश्यू के पास, ठीक है।
क्योंकि उन्होंने ही अलाउ करना होता है कि उनमें से कोई चीज़ ने गुजर के आना जाना है, ठीक है। Structure of the capillary wall हम देखते हैं, found in the most organ body, for example muscle and connective tissue यहाँ पे ज़्यादातर होती हैं। जो वाल होती है वो unicellular layer of the cell endothelial cell से मिलकर बनी होती है, जिसको सराउंड किया होता है थिन सी basement membrane outside of the capillary. जो टोटल थिकनेस होती है वो सिर्फ 0.5 माइक्रोमीटर होती है, इंटरनल डायमीटर चार से नौ माइक्रोमीटर तक हो सकता है। ये इतना है कि बड़ी मुश्किल से कोई आरबीसी या दूसरा ब्लड का सेल कैपिलरी के अंदर आ जाए, लेकिन ब्लड को मूव तो करना पड़ता है और ब्लड जब मूव कर रहा होता है तभी वो एक्सचेंज करता है इसको टिश्यू फ्लूइड के साथ। Pores in the capillary membrane, important बात आती है तो इंटरसेलुलर क्लेफ्ट होते हैं। इंटरसेलुलर क्लेफ्ट किन के दरमियान में होते हैं? इंटरसेलुलर एंडोथीलियल सेल जो कैपिलरी को बना रहे हैं उनके अंदर कोई क्लेफ्ट है तो उनको इंटरसेलुलर क्लेफ्ट कहते हैं, जो कि थिन स्लिटेड कर्विंग चैनल हो सकते हैं जो कि top of the adjacent endothelial cells के ऊपर मौजूद होते हैं। हर क्लेफ्ट इंटरप्ट होता है periodically by the short ridges of the protein attachment that hold the endothelial cell together, but between these ridges fluid can percolate freely through the cleft. बात समझ आई? वो कह रहे हैं कि जो हर क्लेफ्ट होता है ना वो इंटरप्ट होता है। हम इसे देखना चाहें तो साथ ही बुक के ऊपर फिगर भी बनी हुई है, तो बुक भी कंसल्ट करें साथ साथ, तो हम देखेंगे तो यहाँ पे यही है कि जो इंटरसेलुलर क्लेफ्ट बना होता है उसके ऊपर कुछ प्रोटीन भी आके जुड़े होते हैं। जो प्रोटीन जुड़े होते हैं वो इनको होल्ड करके रख रहे होते हैं, लेकिन प्रोटीन के जुड़ने के बावजूद भी एक जो क्लेफ्ट है वो तो है ना, अब होने को तो कोई टाल नहीं सकता। तो हर जो क्लेफ्ट है वो इंटरप्ट हुआ होता है periodically by the ridges of the protein attachment जो कि होल्ड कर रही है एंडोथीलियल सेल को together, but between these ridges, ये जो रिजेज हैं फ्लूइड तो परकोलेट कर सकता है थ्रू the cleft. तो जो क्लेफ्ट होता है इसके पास यूनिफॉर्म स्पेसिंग होती है और विड्थ किस कितनी होती है उसके पास सिक्स टू सेवन नैनोमीटर हो सकती है, जो कि छोटी होती है diameter of the albumin protein के मॉलिक्यूल से, यानी कि एल्ब्यूमिन के डायामीटर से तो उसकी जो लेंथ है वो तो अब छोटी हो गई, तो एल्ब्यूमिन का गुजरना तो इससे थोड़ा सा मुश्किल ही लग रहा है। इंटरसेलुलर क्लेफ्ट हैं और इनके साथ प्रोटीन्स अटैच हैं, लेकिन फिर भी जो प्रोटीन के अटैच होते हैं लेकिन वाटर परकोलेट कर जाता है, लेकिन एल्ब्यूमिन को शायद ये गुजरने ना दें, ठीक है। चूँकि जो इंटरसेलुलर क्लेफ्ट है वो लोकेट होते हैं एज के ऊपर ही एंडोथीलियल सेल के, वो यूजली रिप्रेजेंट करते हैं no more than one over one thousand of the total surface area of the capillary wall, यानी कि कोई इतना खास सरफेस एरिया नहीं बनाते। जो rate of the thermal motion of the water molecule as well as the water soluble ion and small solute इतना रैपिड होता है कि ये सारे के सारे सब्सटेंसेस जो होते हैं ईजीली इंटीरियर और एक्सटीरियर ऑफ capillaries के अंदर जा रहे होते हैं। क्यों जा रहे होते हैं? ये स्लिट पोर्स की वजह से जा रहे होते हैं। इंटरसेलुलर क्लेफ्ट, यानी कि जो इंटरसेलुलर क्लेफ्ट है उनको अब साइंस ने एक नया नाम दे दिया जिसका नाम है स्लिट पोर्स, ठीक है। तो साइंसदान कुछ ना कुछ नया नाम देते रहते हैं। तो इंटरसेलुलर क्लेफ्ट अच्छा खासा नाम चल रहा था, लेकिन उन्होंने कहा जी नहीं ये स्लिट पोर्स हैं। इनमें से स्लिट पोर्स क्यों है कि थर्मल मोशन वाटर और वाटर सोल्यूबल सब्सटेंसेस की जब होती है तो वो आपस में गुजर जाते हैं, तो बड़ी अच्छी तरह से डिफ्यूज़ कर रहे होते हैं, ऐसे लगता है कि क्लेफ्ट वगैरह एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे, तो इसको कहते हैं स्लिट पोर्स, ठीक है। आगे हम चलते हैं। उन्होंने कहा है कि जो एंडोथीलियल सेल के अंदर ना छोटे छोटे से माइन्यूट प्लाज्मा लेमल वेजिकल भी होते हैं जिनको कैवियोले कहते हैं। क्या बात कर रहे हैं वो? ये कह रहे हैं कि जो एंडोथेलियल सेल होते हैं ना, उनके पास छोटे छोटे से ना प्लाज्मा लेमल वेजिकल होते हैं जिनको कैवियोले कहते हैं। कैवियोले निकला है वर्ड स्मॉल केव से, यानी कि छोटी छोटी सी केव्स होती हैं। ये जो प्लाज्मा वेजिकल होते हैं ना, ये ओलिगोमर बनाते हैं और ये form from the oligomer of the protein called caveolins, यानी कि कैवियोलिन जो होते हैं ना छोटे छोटे, वो जुड़ते हैं और फिर आपके पास ये बनते हैं कैवियोले, जो कि एसोसिएट होते हैं मॉलिक्यूल ऑफ कोलेस्ट्रॉल और स्फिंगोलिपिड्स, यानी कि कोलेस्ट्रॉल और स्फिंगोलिपिड की हमारी बॉडी के अंदर एक ये भी इंपॉर्टेंस है कि उनसे कैवियोलिन्स बनेंगे और कैवियोलिन से फिर आपके पास कैवियोले बन जाएंगे और कैवियोले क्या हैं, स्मॉल केव्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। जो प्रिसाइज फंक्शन कैवियोले का हमें हमेशा की तरह जो हमारी फिजियो की बुक कहती है कि नहीं पता अच्छी तरह से, लेकिन फिर भी कोई ना कोई बात कर देती है, तो वहाँ पे भी इसने यही कहा है कि वो एंडोसाइटोसिस कर रहे होते हैं उसके पास और ट्रांससाइटोसिस करते हैं। एंडोसाइटोसिस मतलब होता है कि सेल के अंदर ले जाना, और ट्रांससाइटोसिस क्या होता है कि ट्रांस पूरे के पूरे सेल को गुजार ही देना, एक साइड से लेकर आना दूसरी साइड से निकाल देना। तो एंडोसाइटोसिस करते हैं, ट्रांससाइटोसिस करते हैं across the interior the endothelial cell membrane. जो कैवियोले होते हैं at the surface of the cell appear to imbibe the small packet of plasma और extra cellular fluid that contain the plasma protein. अगर हमारी बॉडी से कोई, हमारे जब ब्लड की circulation हो रही होती है तो कोई प्लाज्मा प्रोटीन वगैरह बाहर चले जाते हैं तो कैवियोले उनके साथ कॉन्टैक्ट बना के उनको अंदर खींच लेते हैं। Vesicle can then move slowly through the endothelial cell. कुछ ये जो वेजिकल हो सकते हैं कुलेज करते हैं ताकि वेस्कुलर चैनल, वेजिकुलर चैनल बना दें, यानी कि दो साइड के ऊपर अगर ये मौजूद है ना, तो अगर दोनों साइडों के ऊपर ये फ्यूज़ कर जाते हैं कैवियोले, तो फिर आपके पास पूरे का पूरा ना एक वो प्लाज्मा लेमल वेजिकल बन जाते हैं। अगर वो फ्यूज़ करें तो आपके पास वेजिकुलर चैनल बनता है। तो वेजिकुलर चैनल क्या है? वेजिकुलर चैनल एक ऐसा चैनल है जो कि दो आपके पास कैवियोले के या वेजिकल्स वगैरह जो कैवियोलिन्स के हैं उनके फ्यूज़ करने से बनता है। स्पेशल तरह के पोर होते हैं कैपिलरी ऑफ सर्टेन ऑर्गन। अब हर ऑर्गन है उसके अंदर परमिएबिलिटी अपने ही लिहाज से होती है, सबकी परमिएबिलिटी एक जैसी नहीं होती और सबकी परमिएबिलिटी कम नहीं होती, सबकी परमिएबिलिटी ज़्यादा नहीं होती। बॉडी में जहाँ जितनी ज़रूरत होती है अल्लाह ताला के निज़ाम के मुताबिक वहाँ पे उतनी ही आपके पास जो कैपिलरी के पोर हैं उतने जा रहे होते हैं। सबसे पहले ब्रेन के अंदर चलते हैं तो ब्रेन के अंदर हमें टाइट जंक्शन चाहिए, तो वहाँ पे जंक्शंस होते हैं बड़ी अच्छी तरह से और वो टाइट जंक्शन होते हैं और सिर्फ और सिर्फ वो एक्सट्रीम स्मॉल मॉलिक्यूल जैसे वाटर oxygen को पास करने देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को पास करने देते हैं कि वो ब्रेन से अंदर या बाहर ब्रेन के टिश्यू में आ जा सके। लीवर के अंदर क्लेफ्ट होते हैं और अच्छे खासे वाइड ओपन होते हैं, सारे के सारे dissolve substance plasma plasma protein भी हो तो वो आपके पास आ सकते हैं या लीवर से जा सकते हैं। जो पोर्स होते हैं गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के वो मिडवे होते हैं मसल और लीवर के अंदर, ठीक है, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे होते हैं। जो ग्लोमेरुलर capillaries होती हैं किडनी के अंदर, उनके अंदर ना छोटी छोटी सी ओवल विंडोज़ होती हैं जिनको कहते हैं फेनेस्ट्रे, वो सारे के सारे ही उस सेल के अंदर middle of the endothelial cell में प्रेजेंट होते हैं ताकि ट्रीमेंडस अमाउंट होती है जो कि छोटे छोटे मोलिकुलर आयनिक सब्सटेंसेस की, लेकिन बड़े मोलिक्यूल नहीं, जैसे प्लाज्मा प्रोटीन वगैरह को किडनी ने फ़िल्टर नहीं करने देना। यूरिन के अंदर प्लाज्मा प्रोटीन नहीं आते हैं वरना प्रोटीन यूरिया हो जाएगा।
इसलिए ये जो किडनी है इसके पास ओवल विंडो तो हैं, फेनेस्ट्रे हैं, लेकिन ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल की बड़ी अच्छी तरह से उनको गुजरने दे रही होती है, लेकिन बड़े मॉलिक्यूल की जो पैसेज है उसको रिस्ट्रिक्ट करती है, फिल्टर कर देती है ग्लोमेरुलस से without having to pass through the cleft between the endothelial cell, ठीक है। Flow of the blood in the capillary is the vasomotion. जो वैसोमोशन क्या होता है कि इंटरमिटेंट जो ब्लड फ्लो होता है, ये इसको कहते हैं वैसोमोशन। ये कंटिन्यूसली जो ब्लड होता है हमारी कैपिलरी में से नहीं गुजर रहा होता, इंटरमिटेंटली गुजरता है, ऑफ एंड ऑन गुजर रहा होता है, इस टर्म को वैसोमोशन कहते हैं। और इसका मतलब है कि जो प्री कैपिलरी स्फिंक्टर और मेटा आर्टियोल होते हैं ना, और हत्ता कि कभी कभी छोटे आर्टियोल, वो कॉन्टैक्ट जब करते हैं आपके पास तो ये ब्लड का सर्ज आती है और ब्लड आगे पीछे जा रहा होता है। रेगुलेशन ऑफ द वैसोमोशन जो इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, जो कि degree of the opening and closing of the meta arteriole या प्री कैपिलरी स्फिंक्टर को अफेक्ट करता है, वो कंसनट्रेशन ऑफ oxygen होती है टिश्यू के अंदर। जैसे rate of oxygen usage by the tissue great होता है, अब टिश्यू ज़्यादा ज़्यादा oxygen को यूज़ कर रहा होता है तो वहाँ पे oxygen की कंसनट्रेशन कम हो जाएगी, तो जो इंटरमिटेंट पीरियड होते हैं कैपिलरी के ब्लड के फ्लो के वो ज़्यादा पहले की निस्बत ज़्यादा आएंगे और जो ड्यूरेशन होती है वो ज़्यादा देर लंबी होगी। इस तरह ज़्यादा oxygen आपके पास यहाँ पे पहुँचेगी, वो टिश्यू जिसकी डिमांड ज़्यादा है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसकी डिमांड को पूरा किया जा सके। Average function of the capillary system क्या है कि जो ब्लड फ्लो होता है कैपिलरी इंटरमिटेंट है, लेकिन बहुत सी जो capillaries होती हैं हर टिश्यू के अंदर जो प्रेजेंट होती हैं उनका ओवरऑल function एवरेज ही हो जाता है। तो क्या होता है, एक average rate of the blood flow हर टिश्यू कैपिलरी बेड में से एक एवरेज कैपिलरी प्रेशर जनरेट करता है capillaries के अंदर, और एक average rate of the transfer of substance between the blood of capillaries and surrounding interstitial fluid हो रहा होता है, ठीक है। तो average function are in reality the function of billion of individual capillaries, each opening intermittently in response to the local condition of the tissue. तो average function of the capillary system को, capillary system को हम एवरेज के अंदर ही कंसिडर कर रहे होते हैं कि हर चीज़ जो है इनकी वो हम एवरेज के लिहाज से देख रहे हैं, चाहे वो इनका प्रेशर हो, चाहे वो इनके नंबर ऑफ ओपनिंग और क्लोजिंग हो, चाहे इनका ब्लड फ्लो, ठीक है। Exchange of water, nutrient and other substances between the blood and the interstitial fluid. तो जो डिफ्यूजन होती है कैपिलरी की मेम्ब्रेन से वो इंपॉर्टेंट होती है by the mean of transferring the substances between the plasma interstitial fluid. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट function है जो कि कैपिलरी या माइक्रो circulation परफॉर्म कर रही होती है, क्योंकि हमें पता है कि tremendous quantity of the water molecule ये बैक एंड फोर्थ मूव करती रहती है कैपिलरी फ्लूइड के ऊपर, कंटिन्यूअल मिक्सिंग हो रही होती है इंटरस्टिशियल और प्लाज्मा की, electrolyte, nutrient, waste product, metabolism की, वो सारे के सारे डिफ्यूज इजीली कर रहे होते हैं कैपिलरी की मेम्ब्रेन से। जो प्रोटीन होते हैं वो वाहिद डिजोल्व कंपोनेंट होते हैं प्लाज्मा के अंदर और इंटरस्टिशियल फ्लूइड के ऊपर, जो कि जो कैपिलरी से रेडिली पास नहीं कर रहे होते हैं, और यही बेनिफिट है हमारे पास, और यही चीज़ है जिसने कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर को बढ़ाना है। Lipid soluble substances diffuse directly through the cell membrane of the capillary endothelium. भाई अब लिपिड सोल्यूबल को तो कोई मसला होना ही नहीं चाहिए। वो लिपिड सोल्यूबल क्यों मसला नहीं होगा? क्योंकि पूरी पूरी सेल मेम्ब्रेन बनी ही इनकी हुई है, इनकी ही तो हुक्मरानी है, इनकी तो डोमिनेंसी है यहाँ पे कि डोमिनेंट है यहाँ पे। तो इसमें हम लिपिड सोल्यूबल के अंदर हम देखें तो इनके लिए पोर की भी कोई ज़रूरत नहीं, डायरेक्टली सेल से गुजर जाते हैं through the cell membrane directly है।
और इनको पोर से नहीं जाना पड़ता, oxygen कार्बन डाइऑक्साइड सरे फहरिस्त हैं हमारे पास। लेकिन जो वाटर सोल्यूबल है बेचारे, उनको हमेशा की तरह डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। Non soluble, non lipid soluble हैं ये जो सब्सटेंसेस होते हैं, इनको इंटरसेलुलर पोर से जाना पड़ता है। वाटर जो लिपिड सोल्यूबल हैं वो तो पोर्स के बगैर गुजर जाएंगे, लेकिन जो वाटर सोल्यूबल हैं, चलो इनके लिए एक रास्ता तो छोड़ा ना, वो है आपके पास पोर्स का रास्ता। जो water soluble molecule sodium ions, chloride ion, glucose आ गया, ठीक है। इंटरसेलुलर क्लेफ्ट का एरिया मैं फिर याद करा दूँ कि वन ओवर थाउजेंड है, यानी कि इतना कोई खास एरिया नहीं बना रहे इंटरसेलुलर क्लेफ्ट। लेकिन जो वेलोसिटी होती है ना, इसके बावजूद भी थर्मल मोलिकुलर मोशन की इन द क्लेफ्ट वो इतनी ज़्यादा होती है कि जो छोटा सा एरिया सफिशेंट होता है कि वो ट्रिमेंडस क्वांटिटी ऑफ वाटर और वाटर सोल्यूबल सब्सटेंसेस को मेम्ब्रेन के आर या पार करवा दे। वो वाला रेट जिसके ऊपर वाटर का मॉलिक्यूल डिफ्यूज़ करता है कैपिलरी की मेम्ब्रेन से, वो अस्सी गुना ज़्यादा होता है उस रेट से जिस पे plasma flow linearly along the capillary जा रहा है। कितनी हैरत की बात है वैसे कि प्लाज्मा का फ्लो कैपिलरी के अंदर कितना आराम से हो रहा होता है, प्लाज्मा कोई ऑब्स्ट्रक्शन का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन फिर भी ये रेट एटी टाइम कम है उस रेट से जिसके ऊपर वाटर है वो फ़िल्टर हो रहा है आपके पास या वाटर एक्सचेंज हो रहा है। तो जो वाटर होता है प्लाज्मा का वो एक्सचेंज किया जा रहा होता है with the water of interstitial fluid के साथ अस्सी times, eighty times before the plasma can flow the entire distance of the capillary. अभी प्लाज्मा बेचारे ने कैपिलरी में से पूरा सफ़र भी तय नहीं किया होता कि जो वाटर है वो एटी टाइम्स आपके पास फिल्टर हो चुका होता है। Effect of the molecular size on the passage through the pores. अब पोर्स के साइज़ का क्या इफेक्ट होने वाला है मोलिकुलर साइज़ के ऊपर? जो विड्थ होती है ना कैपिलरी के इंटरसेलुलर क्लेफ्ट की, वो तकरीबन छः से सात नैनोमीटर होती है और ये twenty time the diameter of the water molecule है। वाटर तो बड़ी आसानी से गुजर जाएगा। Which is the smallest molecule that normally passes through the capillary pore. जो डायमीटर होता है प्लाज्मा प्रोटीन के मॉलिक्यूल के वो ग्रेटर होते हैं इन पोर से दूसरे सब्सटेंस जैसे सोडियम, क्लोराइन, क्लोराइड आयन है, ग्लूकोज, यूरिया, उनके पास इंटरमीडिएट साइज़ है। तो जो परमिएबिलिटी ऑफ कैपिलरी पोर है डिफरेंट सब्सटेंसेस के लिए वो वेरी कर रही होती है। जो परमिएबिलिटी ग्लूकोज के मॉलिक्यूल के लिए ना वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स टाइम है that of the water molecule, जबकि परमिएबिलिटी एल्ब्यूमिन के लिए वो सिर्फ वन है, वन ओवर थाउजेंड है, ठीक है। तो हमें ये पता चल गया कि जो वाटर है वो तो आसानी से गुजर सकता है, लेकिन जो ग्लूकोज है वो सिर्फ ज़ीरो पॉइंट सिक्स टाइम उतनी ही से गुजर सकता है जितना वाटर जा रहा है आपके पास। और जो एल्ब्यूमिन है तो उसको तो तकरीबन ना ही है कैपिलरी की तरफ से, वो कहती है कि तुम ना ही गुजरो तो बेहतर होता है, ठीक है। जो कैपिलरी होती है वेरियस टिश्यू के पास, उनके पास एक्सट्रीम डिफरेंस होते हैं अपनी परमिएबिलिटी के अंदर। फॉर एग्जांपल जो मेम्ब्रेन होती है लिवर की कैपिलरी की, साइनोसॉइड की, वो काफ़ी ज़्यादा परमिएबल होती हैं। वो बहुत ज़्यादा आप कह रहे हैं कि मेहमान नवाज होती हैं, वो हर किसी को आने देती हैं। प्लाज्मा प्रोटीन भी उनमें से गुजर जाते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन भी गुजर जाते हैं। हैरत की बात है कि नहीं, प्लाज्मा प्रोटीन जिनको रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा होता है ऊपर बाकी कैपिलरी में, लेकिन लीवर कहता है कोई नहीं तुम भी आ जाओ। और बाकी क्या बात है, बाकी ये बात है कि जो परमिएबिलिटी होती है रेनल ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन की, किडनी भी, किडनी भी अच्छी खासी मेहमान नवाज ऑर्गन है हमारी बॉडी के अंदर, लेकिन जो ब्रेन वगैरह हैं इस पर ब्रेन कहता है नो कॉम्प्रोमाइज़, मैं तो आने भी नहीं दूंगा, मैं वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड, oxygen, ये मेरे काम की चीज़ें हैं, मुझे सिर्फ और सिर्फ इनसे गर्ज है, और इनको भी वो बड़े चेक एंड बैलेंस से लेके आता है। लेकिन जो परमिएबिलिटी है रीनल ग्लोमेरुलर मेम्ब्रेन की वाटर और इलेक्ट्रोलाइट के लिए, वो five time sorry five hundred time ज़्यादा है परमेबिलिटी ऑफ द मसल की कैपिलरी से, लेकिन ये फिर भी प्लाज्मा प्रोटीन के लिए। किडनी कहती है अगरचे मैं वाटर और इलेक्ट्रोलाइट को मसल्स की निस्बत 500 गुना ज़्यादा आने जाने दे रही हूँ, लेकिन मैं फिर भी जो है ना प्लाज्मा प्रोटीन उनके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगी, उनके लिए मेरे पास कोई रास्ता नहीं, कोई जाने की बात नहीं है। मैंने पहले बताया था अगर वो भी यूरिन के अंदर आने लग जाएँ किडनी से फिल्टर होके तो प्रोटीन यूरिया हो सकता है, ठीक है। जो greater degree of the capillary permeability होती है वो आपके पास रिक्वायर होती है लिवर को, क्योंकि उसने ट्रांसफ़र करनी होती है tremendous amount of the nutrient between the blood and liver parenchymal cell, और किडनी ने फ़िल्टर करनी होती है। अब ये वजह बताई हुई है उन्होंने कि क्यों चाहिए होती है, क्योंकि अब किडनी ने फ़िल्टर करना होता है यूरिन की फॉर्मेशन के थ्रू के लिए, ठीक है। अगली क्या हेडिंग है जी? अगली हेडिंग है diffusion through the capillary membrane is proportional to the concentration difference between the two side of membrane. ये बात हमें पता है कि हाई से लो कंसनट्रेशन में आपके पास डिफ्यूजन होती है, जितना ज़्यादा कंसनट्रेशन ग्रेडियंट का डिफरेंस आएगा उतनी ही ज़्यादा हमारे पास जो है ना वो डिफ्यूजन अच्छी तरह से हो, तो होगी। The rate of the diffusion through the capillary membrane of most nutritionally important substances are so great that only slight concentration difference can cause more than adequate transport between plasma and interstitial fluid. सिर्फ छोटा सा भी अगर डिफरेंस होगा ना तो बहुत ज़्यादा आपके पास जो है ना वो डिफ्यूजन हो जाएगी। बाकी इसकी उन्होंने एग्जांपल oxygen की दी हुई है, ये हमें पता ही है। आगे चलते हैं इंटरस्टिशियम एंड इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो इंटरस्टिशियम क्या होता है और इंटरस्टिशियल फ्लूइड क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जो वन सिक्स्थ होता है ना टोटल वॉल्यूम का हमारी बॉडी का, वो स्पेसेस होती हैं बिटवीन द सेल्स, और कलेक्टिवली हम इसको कहते हैं इंटरस्टिशियम। यानी कि जो स्पेसेस बिटवीन द सेल्स हैं इनको हम इंटरस्टिशियम कहते हैं, और जो फ्लूइड इन स्पेसेस के अंदर आ जाता है, हम चाहें या ना चाहें, लेकिन वो फिर भी आ जाता है, तो इसको कहते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो जो स्ट्रक्चर होता है इंटरस्टिशियम का उससे हम देखते हैं अच्छी तरह से। अच्छा, इसके बाद ना दो तरह की चीज़ें होती हैं, दो सॉलिड चीज़ें होती हैं। एक कोलेजन के फाइबर होते हैं, कोलेजन हमारे ई सी एम बनाने के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा होता है। प्रोटियोग्लाइकन भी इसके अच्छे खासे दोस्त ही हैं जो कि इसके साथ अक्सर जगह पे पाए जाते हैं। तो जो कोलेजन के बंडल के फाइबर है लंबे लंबे डिस्टेंस के अंदर आ रहे होते हैं इंटरस्टिशियम के अंदर, और एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग होते हैं और टेंशनल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं इसको। जो प्रोटियोग्लाइकन के फिलामेंट होते हैं वो बेचारे कोलेजन की तरह स्ट्रॉन्ग तो नहीं होते, लेकिन थिन होते हैं, कॉइल्ड होते हैं, ट्विस्टेड मॉलिक्यूल होते हैं, और 98% हाइलुरोनिक एसिड और 2% प्रोटीन से मिलकर बने हो सकते हैं। ये मॉलिक्यूल इतने थिन हो सकते हैं कि उनको हम लाइट माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते, लेकिन वो एक मैट बना देते हैं, ठीक है जी। तो जो प्रोटियोग्लाइकन है ना, उन्होंने एक पूरे का पूरा फैला हुआ एक मैट थी, एक जाली सी बना दी है, एक वेरी फाइन रेटिकुलर नेटवर्क, इसको हम कहते हैं ब्रश पाइल। ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है जो कि यूज़ हो सकती है, एमसीक्यू में पूछी जा सकती है कि ब्रश पाइल कौन बनाता है। ब्रश पाइल हमारे पास जो प्रोटियोग्लाइकन है ना, उन्होंने एक मैट जो फाइन रेटिकुलर नेटवर्क का बनाया हुआ है ना, उसको कहते हैं हम brush pile. Gel in the interstitium, जो फ्लूइड होता है इंटरस्टिशियम के अंदर वो ड्राइव होता है फिल्ट्रेशन से, डिफ्यूजन से, और सेम कॉन्स्टिट्यूएंट होती हैं जिसमें प्लाज्मा है, एक्सेप्ट किया इसके पास बस प्लाज्मा प्रोटीन के जो होते हैं ना कंसनट्रेशन वो थोड़ी सी कम होगी, बाकी इसमें वही चीज़ें हैं। जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है वो इंट्रैप हो जाता है mainly in the minute spaces among the proteoglycan filament. जो कम्बिनेशन होता है प्रोटियोग्लाइकन के फिलामेंट का और जो फ्लूइड इंट्रैप हुआ हुआ उनके अंदर, उसके पास करेक्टरिस्टिक जेल की होती है, इसलिए इसको टिश्यू जेल कहते हैं। बड़ी अच्छी दोस्ती हो जाती है वो वाले फ्लूइड से जो हमारे टिश्यू से निकल के आता है और जो प्रोटियोग्लाइकन के साथ अंदर वाला अपना फ्लूइड होता है, तो इसको टिश्यू जेल कह देते हैं। Because a large number होता है प्रोटियोग्लाइकन, क्योंकि प्रोटियोग्लाइकन फिलामेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए डिफ़िकल्ट होता है इस फ्लूइड के लिए फ़्लो करना ईजिली। तो हमने कह दिया था कि एक मैट बना रहे होते हैं तो फ्लूइड ईजिली तो फ्लो नहीं कर सकता टिश्यू जेल से। इंस्टेड क्या करता है फ्लूइड, क्या करता है वो डिफ्यूज़ करता है इस जेल से, और ये मूव करता है मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल एक जगह से दूसरी जगह by kinetic thermal motion rather than by the normal molecule the normal movement of the molecule. ठीक है, अब जो डिफ्यूजन होती है थ्रू द जेल अकर करती है about 95 to 99% as rapidly as this occur through the free fluid. अब इस ये जो जेल है ये आपके पास बड़ी अच्छी तरह से परमिट कर रही होती है डिफ्यूजन ऑफ मॉलिक्यूल को as compare to normal fluid. जब for the short distances between the capillaries और द टिश्यू सेल जो डिफ्यूजन हो सकती है वो रैपिड ट्रांसपोर्ट कर रही होती है इंटरस्टिशियम से, not only of the water molecule लेकिन जो दूसरे सब्सटेंसेज हैं जैसे इलेक्ट्रोलाइट है, लो मॉलिक्यूलर वेट न्यूट्रिएंट हैं या सेलुलर एक्सक्रीटा oxygen और कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह ना, उनकी भी डिफ्यूजन हो रही होती है। तो अभी तक हमें जो पता चला वो यही बात है कि जो डिफ्यूजन होती है ना जेल के ज़रिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ज़्यादा स्पीडी होती है, ज़्यादा फास्ट होती है एज़ कम्पेयर टू वो जो फ्री फ्लूइड, फ्री फ्लूइड में से हो रही होती है। लेकिन अब दूसरे टॉपिक को फ्री फ्लूइड को भी डिस्कस करना हमारा बनता है ताकि हम उसकी भी डिटेल देखें। वो कह रहे हैं कि अगरचे जो पूरे का पूरा फ्लूइड होता है ना इंटरस्टिशियम के अंदर वो नॉर्मली इंट्रैप हुआ होता है with in the tissue gel, occasionally कुछ छोटे छोटे राइवलेट्स होते हैं फ्री फ्लूइड के और स्मॉल फ्री फ्लूइड वेजिकल होते हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो फ्लूइड, इसका मतलब क्या है कि fluid that is free of the proteoglycan molecule and therefore can flow freely. ठीक है, अभी तक हम यही कहते आ रहे थे कि जो प्रोटियोग्लाइकन है उन्होंने कितना बड़ा फाइन रेटिकुलर सा नेटवर्क बनाया जिसको हम क्या कह रहे थे, हम कह रहे थे ब्रश पाइल, और वहाँ पे जो भी फ्लूइड आता है वो इसके अंदर इंट्रैप हो जाता है और उसके लिए ईजीली मूव करना थोड़ा सा ना मुश्किल हो जाता है। लेकिन वो कह रहे हैं कुछ कुछ राइवुलेट्स ऐसे हैं, कुछ वेजिकल ऐसे हैं जहाँ पे फ्री फ्लूइड इंटरस्टिशियम के अंदर अभी भी प्रेजेंट है। ठीक है, जब एक डाई, डाई को इंजेक्ट करते हैं सर्कुलेटिंग ब्लड के अंदर तो often it can be seen to flow through the interstitium in the small rivulet usually coursing along the surface of the collagen fibre या सरफेस ऑफ द सेल। ठीक है जी, जो अमाउंट होती है free fluid present in most normal tissue is slight, usually 1% होती है। कन्वर्सली जब टिश्यू डेवलप करते हैं एडिमा, नॉर्मली क्या होता है कि वन परसेंट होता है, लेकिन जब एडीमा हो जाए तो ये जो पॉकेट्स होते हैं छोटे छोटे और जो रेवोलेट होते हैं फ्री फ्लूइड के वो एक्सपेंड करते हैं tremendously. One half or more of the edema fluid become free flowing independent of the proteoglycan. जब एडीमा होता है फिर तो आपके पास आपको पता है कि सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाना है, क्योंकि फ्लूइड की कंसनट्रेशन बहुत ज़्यादा हो गई, टिश्यू स्पेसिस में फ्लूइड आ गया। जब फ्लूइड आ गया है तो अब उसने नॉर्मल स्पेसिस को भी बहुत ज़्यादा इनलार्ज कर देना है। पहले एक परसेंट था, अब तो बता रहा वो अब तो पता नहीं कहाँ पे पहुँच जाता है, हाफ से भी ज़्यादा हो जाता है। आगे चलते हैं, fluid filtration across the capillaries, important topic जो कि मेन चीज़ है जी, फिल्ट्रेशन होती है, माइक्रो Circulation का रोल ही यही है। जो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर होता है कैपिलरी के अंदर वो टेंड करता है कि वो फोर्स करे फ्लूइड को बाहर और इसके डिजोल्व सब्सटेंस को बाहर भेज दे इंटरस्टिशियल स्पेस में। कन्वर्सली जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है ना प्लाज्मा का, क्यों होता है प्लाज्मा के उसकी वजह से, प्रोटीन्स की वजह से, तो वो काज करता है फ्लूइड का osmosis from the interstitial space to blood. वो इसके अपोजिट काम कर रहा है, वो कह रहा है मेरे पास प्लाज्मा प्रोटीन है तो मैं इनको इसके ज़रिए ब्लड को अपने पास, वो बाहर से फ्लूइड को अपने पास बुला लूँगा। तो जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है प्लाज्मा के मॉलिक्यूल की वजह से वो प्रिवेंट कर रहा होता है loss of the fluid from the blood into interstitial space. यानी कि एक एक कैपिलरी है, दो फोर्सेज लग रही हैं, दोनों ही उलट फोर्सेज हैं आपस में, अपोजिट हैं। इंटरस्टिशियल फ्लूइड बाहर निकालना चाह रहा है और ऑस्मोटिक फ्लूइड जो है ना, ऑस्मोटिक प्रेशर वो अंदर रखना चाह रहा है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, lymphatic system भी है जो कि रिटर्न करता है to the circulation the small amount of excess protein and the fluid जो कि लीक करके कभी कभी बाहर चला जाता है। तो आगे देखते हैं क्या है जी, आगे है hydrostatic and colloid osmotic forces determine the fluid movement through the capillary membrane. अब ये जो दो फोर्सेज हैं, अपोजिंग फोर्सेज हैं, ये हमारे पास डिटरमाइन करेंगे कि किस तरह से अब मूवमेंट चलनी है। अब ये आपके पास देखें तो चार प्राइमरी फोर्सेज होती हैं जो कि डिटरमाइन करती हैं कि आया कि फ्लूइड सेल से बाहर मूव करेगा, ब्लड से बाहर मूव करेगा या फिर फ्लूइड अंदर आ जाएगा कैपिलरी के। तो इन फोर्सेस को मिला के कहते हैं स्टार्लिंग फोर्सेस। ओके, तो क्यों इनको कहते हैं, क्योंकि उनको अर्नेस्ट स्टार्लिंग था जिसने डिस्कवर किया था। हमेशा ऐसे होता है जो डिस्कवर करता है फिर नाम भी उसके नाम पे रख दिया जाता है। तो इसलिए इंसान को कोई ना कोई अच्छा काम डिस्कवर करना चाहिए, अगर करे भी, ताकि उसका नाम किताबों के अंदर आ जाए। खैर बाकी हम देखते हैं आगे क्या करना है। आगे ये है कि कैपिलरी का अब चार फोर्सेस मेन होती हैं। कैपिलरी का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर पीसी जो कि बाहर भेज रहा होता है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो कि इंटरस्टिशियम में से एक चीज़ को बाहर भेजना चाह रहा होता है, और इंटरस्टिशियम में से जब एक चीज़ को बाहर भेजना चाहेगा वो कहेगा मेरे पास ना हो, मुझे ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह अल्टीमेटली वो सपोर्ट कर रहा होगा प्लाज्मा के कोलोइड ऑस्मोटिक प्रेशर को, यानी कि वो अब फोर्स लगा रहा है कैपिलरी के ऊपर भी बाहर से कि अब कैपिलरी का फ्लूइड कहीं मेरे पास ना आ जाए।
ठीक है, ये तब की बात है जब वो पॉजिटिव होगा, लेकिन अगर नेगेटिव होगा तो इसका मतलब इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर कम है, तो वो कैपिलरी में से सक करना चाहेगा ब्लड को। कैपिलरी का ऑस्मोटिक प्रेशर जो कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर है जो कि काज करता है कि इनवर्ट ही रहे फ्लूइड, और इंटरस्टिशियल फ्लूइड का कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर है वो अगर पॉजिटिव होगा तो वो कहेगा कि मेरे पास अपना भी रहे और कैपिलरी का भी मेरे पास आ जाए। तो हम देखते हैं इनकी किस तरह कंट्रीब्यूशन होती है। अगर हम सम करें इन फोर्सेस का तो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर निकलता है। अगर पॉजिटिव होता है तो इसका मतलब कि नेट फिल्ट्रेशन हो रही है अक्रॉस the capillaries, और अगर सम नेगेटिव होता है तो इसका मतलब कि नेट फ्लूइड की अब्जॉर्प्शन हो रही है from the interstitial space into capillaries. तो जो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर हो सकता है उसको कैलकुलेट करते हैं आपके जो है आपके पास कैपिलरी का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है उसमें से आप माइनस करते हो कैपिलरी के इंटरस्टिशियल जो है ना जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है उसके हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर को, फिर आप उसमें से माइनस कर देते हो जो है आपके पास जो कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर है प्लाज्मा का, और फिर ऐड कर देते हो आप उसके अंदर जो कोलॉइड ऑस्मोटिक प्रेशर है उसका इंटरस्टिशियल फ्लूइड का। तो यूजुअली पॉजिटिव ही होती है नॉर्मल कंडीशन में जो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है, क्योंकि नेट एक फिल्ट्रेशन हो रही होती है fluid across the capillaries into the interstitial spaces, और रेट ऑफ the filtration होता है वो टिश्यू के ऊपर डिटरमाइन होता है नंबर और साइज़ ऑफ पोर्स कितने हैं, ठीक है। और ये जो फैक्टर हो सकते हैं इसके अलावा भी डिपेंड करते हैं कि कैपिलरी फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट कितने, यानी कि कैपिलरी फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट है क्या, ये मेजर होता है कैपेसिटी कैपिलरी की मेम्ब्रेन का ताकि फ़िल्टर करती है वाटर को, और इसको एक्सप्रेस करते हैं एम एल, कितना एम एल वाटर आया है पर मिनट, कितने मिनट में पर मिलीमीटर मरकरी। यानी कि क्या हुआ है कि अगर कोई प्रेशर आ रहा है पीछे से तो कितने प्रेशर के लिहाज से कितना जो आपके पास वाटर है वो इंटरस्टिशियल स्पेसेस में आ जाता है, तो इसको कहते हैं कैपिलरी का फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट है, पर मिलीमीटर मरकरी के अंदर इसको डील करते हैं। ये एम सी क्यू के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। जो रेट होता है कैपिलरी की फ्लूइड फिल्ट्रेशन का, इसलिए उसको डिटरमाइन करते हैं कि जो फिल्ट्रेशन होती है ना वो आपके पास एक तो इस कोएफिशिएंट से और नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर से, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो फिल्ट्रेशन आ जाती है। तो कैपिलरी का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, अब हम इन प्रेशर्स को डिस्कस करने जा रहे हैं जी, वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो कैपिलरी का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर होता है, काफ़ी मेथड हैं, जैसे direct micro pipette cannulation method होता है, और जो कि एवरेज कैपिलरी के प्रेशर की वैल्यू देता है ट्वेंटी फाइव कुछ टिश्यू के अंदर, जैसे स्केलेटल मसल और गट है। और इनडायरेक्ट फंक्शनल मेजरमेंट अगर हम कैपिलरी के प्रेशर की करें, डायरेक्ट अगर आपने माइक्रो पिपेट से की तो पच्चीस आई, इनडायरेक्ट आपने की तो सेवनटीन आ जाती है टिश्यू के अंदर। बाकी अगर उन्होंने मेथड बताया हुआ है, मेथड के अंदर डिटेल में नहीं जाते हैं। इंटरस्टिशियल फ्लूइड हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर आ जाता है जी, तो इंटरस्टिशियल फ्लूइड का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर ये वो कल्प्रिट है जो कह रहा था कि मुझे प्लाज्मा में से ब्लड फ्लूइड नहीं चाहिए अगर ये पॉजिटिव होता है तो, ठीक है जी। तो कुछ मेथड होते हैं जो भी इसको भी मेजर करने के लिए यूज़ हो सकते हैं, डिफरेंट वैल्यू के ऊपर आता है। लेकिन जो लूज सबक्यूटेनियस टिश्यू होते हैं उनके अंदर इंटरस्टिशियल जो प्रेशर होता है ना, cause by the different method हो सकता है, उसको मेजर करते हैं डिफरेंट मेथड से। और मरकरी मिलीमीटर ऑफ मरकरी के अंदर देख लेते हैं। लेकिन क्या होता है कि ये जो few millimetre of mercury less than atmospheric pressure होता है, that is values are called as negative interstitial fluid pressure. यानी कि जो लूज सबक्यूटेनियस टिश्यू होते हैं ना हमारे पास, उनके अंदर ये जो प्रेशर होता है ना, ये लेस देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है और इसलिए इसको वैल्यूज़ को हम कहते हैं नेगेटिव इंटरस्टिशियल प्रेशर। जबकि दूसरे ऑर्गन जो कि सराउंडेड बाय द कैप्सूल होते हैं, किडनी हो गई, इंटरस्टिशियल प्रेशर वहाँ पे पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो जो हमें बातें पता चली, इंपॉर्टेंट बातें हैं कि अगर लूज सबक्यूटेनियस टिश्यू है, अपने कैप्सूल वाले ऑर्गन नहीं है, तो वहाँ पे पॉजिटिव होगा, यानी कि ये क्या कहेगा, मुझे नहीं चाहिए कैपिलरी में से ब्लड। लेकिन अगर ये अगर होगा वहाँ पे, सॉरी सॉरी वहाँ पे नेगेटिव होगा, लूज सबक्यूटेनियस के अंदर नेगेटिव होगा, क्योंकि वो कहेगा कि मुझे प्रेशर चाहिए, मुझे वहाँ से फ्लूइड चाहिए। लेकिन अगर ऑन द अदर हैंड कोई कैप्सुलेटेड है ऑर्गन जैसे किडनी है, तो वहाँ पे इसका प्रेशर पॉजिटिव होगा। जो मेथड होते हैं इसके लिए वो आपके पास एक माइक्रोपिपेट होता है, और नंबर टू के ऊपर है मेजरमेंट आपने इम्प्लांटेड परफोरेटेड कैप्सूल से करनी है, नंबर थ्री के ऊपर कॉटन विक से करनी है। Interstitial fluid pressure in tightly encased tissue, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि क्यों वहाँ पे ज़्यादा क्यों होगा, तो इसकी एग्जांपल एक और भी आ जाती है, cranial vault around the brain, kidney है, मसल्स के गिर्द फिब्रस शीट होती हैं, स्क्लेरा ऑफ आई होती है, इन सारी की सारी जगह पे ये पॉजिटिव होता है। हाउएवर जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर अलाउ इनवेरिएबली, यानी कि जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर होता है ना, वो still less than the pressure exerted on the outside of the tissue by the encasement. For example अगर हम सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड की बात करें ना, जो कि सराउंड कर रहा होता है ब्रेन को, तो वो टेन मिलीमीटर मरकरी प्रेशर हो रहा होता है, जबकि ब्रेन के इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर कितना होता है, four to six millimetre mercury. ठीक है, kidneys के अंदर कैप्सुलर प्रेशर तेरह मिलीमीटर मरकरी होता है, जबकि जो रीनल इंटरस्टिशियल फ्लूइड होता है उसका प्रेशर कितना होता है, सिक्स मिलीमीटर मरकरी। तो अगर एक बंदा ये रिमेंबर करे कि जो pressure exerted on the skin is atmospheric pressure which is considered to be zero pressure, तो हम वही वाला बंदा जिसको हमने पहले कहा था कि तुम ऑब्ज़र्व करो कि प्रेशर जो स्किन के ऊपर ऑब्जर्व हो रहा है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और वो ज़ीरो है, तो फिर वही यही बात कही जा सकती है कि जो नॉर्मल इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर होता है ना, वो usually several millimetre mercury negative ही होता है with respect to the pressure that surround each tissue. यानी कि हर टिश्यू का इंटरस्टिशियल, हमने यही बात साबित करनी थी और यही बात साबित हो गई है एट द एंड कि जो इंटरस्टिशियल प्रेशर है वो आपके पास नेगेटिव ही है। तो natural cavity of the body, उसके अंदर क्या होता है कि जो नॉर्मल इंटरस्टिशियल फ्लूइड का प्रेशर होता है वो कम ही होता है। तो जो हमारी कैविटी होती है बॉडी के अंदर, वहाँ पे क्या होता है, फ्री डायनामिक फ्लूइड होता है जो कि सराउंड कर रहा होता है इंटरस्टिशियल फ्लूइड को। जो प्रेशर होता है जो कि मेजर किया गया वहाँ पे नेगेटिव होता है। कुछ कैविटी का प्रेशर हम देख लेते हैं, जैसे इंट्रा प्लूरल कैविटी है माइनस एट, जॉइंट की साइनोवियल कैविटी है minus four to minus six और एपीड्यूरल उसमें भी minus four to minus six ही है।